और आइव आपको एनिमेशन के जरीए समझाने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से एक के बाद एक लगातार ये जटके आ रहे हैं देखिए ये है जमू कश्मीर से लेकर अरुनाचर प्रदेश तक हिंदुस्तान में फैला हिमाले का 2400 किलो मीटर का रेच्च। हिमाले की इसी हिस्सन में करीब 6 करोड लोग बसते हैं इसी हिमाले में मौजूद जमू कश्मीर पिछले 36 घंटों में 4 बार भुकम के जटके आए हैं गुरवार को करगिल में भातल भी पटा था ये पहली तस्वीर है जो हम आपको दिखा रहे हैं वहीं आप दूसरी तस्व पान के वज़े से ग्लेशियर का पिगलना और एक दूसरी वज़े है बादल का फटना ये जीन पहले से ही इतने भरे हुए हैं कि इनमें अब और पानी सहने की ताकत नहीं बची है और इस वक्त हम आपको तीसी तस्वीर दिखा रहे हैं देखिए स्क्रीन पर नीचे के तर पुद्राखंज में बड़ा खत्रा केदारनात बद्रिनात यमुनोंत्री की बात की जाए गंगोत्री की बात की जाए यहां पर खत्रा मण रा रहा है और वैसे ही तबाही के पाव दिल्ली तक भी पहुँच सकते हैं अब सवाल यह उठता है कि बार बार आ रहे इस भूकम की बच़े क्या है इसके लिए कौन लोग जिम्मेबार है एक स्वोच क्या कहते हैं सुनिए तबाही का बटन दबा रहा हमाले ऐसा क्यूं कर रहा है दरसल पिछले 50 सालों में हमाले के अंदर और बाहर की तस्वीर बदल गई एक तरफ जीले तो दूसरे तरफ डैम जील तो तबाही का ट्रेगर दबा ही रही है डैम भी किसी भी वक्त खत्रा बन सकते हैं